गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है फरवरी 5 2022 और हम लोग करने वाले हैं the hindu newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स लेके आया हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ एस्पिरेंट्स के नाम लेना चाहूंगा जिन्होंने कल वाले एमसीक्यू में बहुत जबरदस्त पार्टिसिपेट किया, बहुत अच्छे से डिटेल्ड आंसर लिखे। तो ये वहां पे कुछ एस्पिरेंट्स के नाम हैं। देखिए सभी के नाम मैं यहाँ पे नहीं ले, ले सकता, लेकिन कुछ सिलेक्टिव बच्चों के नाम हम लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं और आप भी और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें जो भी हम लोग यहाँ पे एमसीक्यूज आपको प्रैक्टिस करने के लिए देते हैं। देखिए अल्टीमेटली आपको ही हेल्प करने वाला है लॉन्ग टर्म में। जब आप कोई Test series वगैरह लगाओगे ना तो इस तरह के क्वेश्चंस को हैंडल करने में बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील करोगे। करुणा सोनी है, रेगुलर एस्पिरेंट रही हैं, रेगुलर एनालिसिस देखती हैं। सुनीता सेठी हैं, राहुल रंजन हैं, रीना दुबे जी हैं, अजय हिंगवे हैं, एन स्नेहा यादव हैं, मनाली कोरे, डॉक्टर नाज, नीलंजना और भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो लगातार पार्टिसिपेट करते हैं और डिटेल्ड आंसर लिखते हैं। आप कमेंट सेक्शन में जाके भी देख सकते हो कि किस तरह से इन्होंने बहुत बढ़िया डिटेल्ड आंसर लिखे हुए हैं। देखिए डिटेल आंसर लिखने से या फिर कोई या फिर किसी इशू पे अगर मैं आपके कमेंट मांगता हूं और वहां पे अपने कमेंट अपनी ओपिनियन देते हो तो उससे आपकी जो है कहीं ना कहीं आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी होती रहती है। और जो भी पॉइंट आप वहां पे ऐड करते हो ना वो आप हमेशा के लिए उसको रिटेन भी कर सकते हो। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है पार्टिसिपेट किया करो, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट जो भी एमसीक्यू आपसे पूछे जाते हैं। और वीडियो आगे देखने से पहले क्या करना है, आपने वीडियो को लाइक किया करो यार, ठीक है, और शेयर किया करो। हम आपके लिए इतना एफर्ट लेते हैं, थोड़ा सा एफर्ट आप भी ले सकते हो। चलिए ज्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा करते हैं काम की बात। और इस वीडियो के बीच में आपको मैं कल वाले एमसीक्यूज का आंसर भी दूंगा, तो उसको देखने के लिए भी वीडियो को पूरा देखें, बीच में ही कहीं ना कहीं दूंगा। और आज फिर से आपके लिए कुछ नए एमसीक्यू भी मैं लेके आया हूं, उसमें भी ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट करना है। चलिए पहला जो टॉपिक हम लोग करेंगे that is going to be about the disinvestment policy. Important topic है, जीएस पेपर 3 का है। जैसा कि आपको पता है कि मैं हमेशा इकोनॉमी वाले सेक्शन वाले क्वेश्चंस को ज्यादा प्रेफरेंस देता हूं रादर देन दूसरे सब्जेक्ट, क्योंकि ये सबसे ज्यादा वीक पॉइंट होता है बच्चों का। खैर अगला टॉपिक करेंगे preamble and the private member bill, GS paper 2 से करेंगे। फिर करेंगे Golden Langur के बारे में, इंपॉर्टेंट न्यूज है। जीएस पेपर 3 में हम लोग इसको अपने जो है बायोडाइवर्सिटी से कवर कर सकते हैं। बायोडाइवर्सिटी के रिगार्डिंग कोई भी जब नई डेवलपमेंट होती है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो ही जाती है। Concessional Tax क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे, क्यों ये न्यूज में है और इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है इंडिया में स्टार्टअप्स को या फिर नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को ग्रो करने के लिए। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके एग्जाम में काम आएगा। Free trade agreement with UK, देखिए वैसे आज ना दो आर्टिकल थे, editorial थे जो मुझे लगा था इंपॉर्टेंट होंगे। पहला editorial जो है रिजर्वेशन के बारे में था, दूसरा editorial जो है FTA के बारे में था। लेकिन रिजर्वेशन वाला जो आर्टिकल है वो लगभग, मतलब लगभग नहीं, मतलब काफी पॉलिटिकल है, तो इसलिए मैंने इसको इग्नोर कर दिया। तो हम लोग थोड़ा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के बारे में बात करेंगे। डेफिनेटली जीएस पेपर 3 में खासकर ही आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। और कुछ एडिशनल टॉपिक भी हमारे पास हैं जो हम लोग, हम लोग उसको करेंगे तो नहीं, लेकिन आपको सजेशन मतलब आप उसको खुद से पढ़ सकते हो। चलिए जी, शुरुआत करते हैं दोस्तों पहले टॉपिक से। पहला टॉपिक है disinvestment leads matter not targets. देखिए क्या कहता है ये। अभी एयर इंडिया ने क्या किया हम लोगों ने, एयर इंडिया को पहले सरकारी कंपनी हुआ करती थी, उसको हम लोगों ने टाटा को दे दिया and Tata is a private company है, पब्लिक ओन्ड कंपनी है। तो ये, ये इट्स अ डिसइन्वेस्टमेंट। तो सरकार कई बार क्या करती है, जो सरकार के पीएसयूज होते हैं, सरकारी जो कंपनियां होती हैं जो घाटे में चल रही होती हैं, सरकार उनके क्या करती है, कुछ शेयर्स को, ये जो है आपका 24% भी हो सकता है, 49% भी हो सकता है, है ना, जितना सरकार का मन करे कुछ शेयर्स को किसी प्राइवेट सेक्टर को बेच देती है और किसी किसी केस में तो 100% भी बेच देती है, जैसे एयर इंडिया के केस में बेच दिया हम लोगों ने, राइट। तो इसे कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट, जब सरकार अपने पार्टिसिपेशन को किसी गवर्नमेंट कंपनी में कम कर देती है और उसके शेयर्स को जो है बेच देती है, उसे कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। तो देखिए ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है ना, ये ज्यादा से ज्यादा प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करने की बात करती है। ये तो बात किसी से छिपी नहीं है, क्योंकि ये एक गवर्नमेंट की पॉलिसी ही है। गवर्नमेंट का कहना है कि सरकार को किसी भी प्रोडक्शन वाले काम में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, सरकार को इन्वॉल्व होना चाहिए सोशल सेक्टर के अंदर। ऐसा ये सरकार खुद कहती है कि हम लोग ज्यादा से ज्यादा प्राइवेट सेक्टर को ये प्रमोट करेंगे। अब उसी डेवलपमेंट में सरकार क्या कर रही है, सरकार हर साल बजट में टारगेट सेट करती है और ये टारगेट ये कहता है कि सरकार इस बार डिसइन्वेस्टमेंट से कितना पैसे की वसूली करेगी, बेसिकली कितना पैसा वो डिसइन्वेस्टमेंट से अरेंज करेगी। इस बार सरकार ने जो टारगेट रखा है वो रखा है 65,000 करोड़ का, यानी कि सरकारी कंपनियों के अंदर जो शेयर्स हैं वो प्राइवेट सेक्टर को बेचे जाएंगे, जिससे सरकार 65,000 करोड़ रुपया कमाएगी। अब ये ऐसा तो नहीं है कि सर ये जो पैसा है पॉलिटिकल जो लीडर्स होते हैं उनकी जेब में जाता है, ये सारे का सारा पैसा जो है दूसरे सेक्टर के अंदर खर्चा किया जाता है। हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, रोड्स वगैरह वो सब हो गया, वहां पे इन्वेस्टमेंट किया जाता है, राइट। इसी यही इसका पर्पज होता है बेसिकली। देखिए वैसे भी जो मान लो आप ये सोच के देखिए, जो लॉस मेकिंग कंपनीज हैं जो हर साल सरकार को करोड़ों रुपए का घाटा दे रही हैं, भैया उनको तो बेचना ही सही है क्योंकि वो काम तो अच्छे से कर ही नहीं रही हैं। तो इस बार सरकार का जो टारगेट है दैट इज 65,000 करोड़ रुपीस, जो कि पिछले छह साल में सबसे कम है। अब क्या इसका मतलब यह है कि सरकार ने अपनी प्राइवेटाइजेशन वाली पॉलिसी को रिवर्स कर दिया है? सरकार का कहना है ऐसा नहीं है, हम लोगों ने टारगेट को इसलिए कम रखा है क्योंकि हम लोग एफिशिएंसी के ऊपर फोकस कर रहे हैं। और वैसे भी डिसइन्वेस्टमेंट जब होती है ना, करते हैं सरकार, तो उसमें समय लगता है। इवन 2021, 2022 यानी कि पिछले साल के लिए हमने जो टारगेट रखा था ना 78,000 करोड़ रुपीस, वो अभी तक अचीव नहीं हो पाया है। तो भैया जब पिछला टारगेट ही अभी तक अचीव नहीं हुआ तो अगले टारगेट को और ज्यादा बढ़ा चढ़ा के देने का क्या फायदा। तो इसलिए सरकार का कहना है कि हम लोगों ने इसको थोड़ा सा कम रखा है। दूसरी बात, सरकार का यह भी कहना है कि अगर हम लोग बहुत हाई टारगेट रखेंगे तो उससे क्या होगा, उससे जो है माहौल खराब होगा।
जो शेयर होल्डर्स हैं उनके अंदर एप्रीहेंशन जाएगा, वो डर जाएंगे और वो अपने शेयर्स को जो है डंप करने लगेंगे, बहुत ही सस्ते दाम पे बेचने लगेंगे। सीधी सी बात है, अगर लोगों को लगेगा जिन्होंने सरकारी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, उनको अगर लगेगा कि सरकार तो कंपनी बेचने वाली है, तो वो अपने जो है औने पौने दाम पे अपने शेयर्स को बेच के निकल जाएंगे। तो पहले ही उस कंपनी की वैल्यू बहुत कम थी और और भी कम हो सकती है। तो सरकार ने उन लोगों को सिक्योरिटी देने के लिए भी कम टारगेट रखा है, ताकि लोगों के पास यह संदेश जा सके कि भैया डरने की जरूरत नहीं है, Disinvestment तो हम लोग करेंगे लेकिन जल्दबाजी में नहीं करेंगे, धीरे धीरे करेंगे। Are getting this point? तो ये बेसिकली इस पर्पस के लिए भी किया गया है। तो दो तीन पर्पस यहाँ पे हो गए। और Disinvestment Policy होती क्या, ऑलरेडी वैसे मैं आपको मैं बता चुका हूँ। इसका मतलब होता है सेल और लिक्विडेशन, इसको लिक्विडेशन भी बोल सकते हैं, of the assets by the government. तो किसी भी कंपनी के अंदर जब गवर्नमेंट के एसेट्स होते हैं, उसके शेयर होल्डर्स शेयर्स होते हैं, सरकार उनको बेच देती है। It usually consist, इसके अंदर क्या होता है, सेंट्रल की जो आ, हमारी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस होती हैं वो भी हो सकती हैं और स्टेट गवर्नमेंट की भी हो सकती हैं बेसिकली। Are getting this point? अब सरकार ये करती क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण होता है एक फिस्कल डेफिसिट को कम करना, और हमारा जो डेट होता है, डेट टू जीडीपी है ना, जो सरकार के ऊपर कर्जा होता है, उस कर्जे को कम करना। क्योंकि देखिए जो सरकारी कंपनी को ऑपरेट करना इतना आसान नहीं है, वो करोड़ों रुपए का हर साल सरकार को नुकसान करती है, जिससे सरकार का कर्जा बढ़ता रहता है, सरकार की लाइबिलिटीज बढ़ती रहती हैं। तो अगर सरकार उनको प्राइवेट कंपनीज को बेच देगी तो एक तो सरकार के पास पैसा आएगा और दूसरा सरकार का डेट भी कम हो जाएगा, जिससे हमारा फिस्कल कंसोलिडेशन होगा और कंट्री में जो है इन्वेस्टमेंट का माहौल बनेगा, है ना। माहौल तो बनेगा ही जब एफिशिएंसी इंक्रीज होगी। तो ये कुछ कारण हो सकते हैं। और ये जो Disinvestment है ना, ये हम लोग कब से शुरू कर रहे हैं, वैसे तो काफी समय हो गया है, लेकिन 1991 के बाद जब लिबरलाइजेशन हम लोगों ने किया था, उसके बाद से लगातार हर सरकार Disinvestment को प्रमोट कर रही है। जो सबसे ज्यादा Disinvestment शुरू हुआ एक्चुअली वो 1991 के बाद ही, 1991 के बाद ही शुरू हो गया था, जब वाजपेयी गवर्नमेंट आई थी। फिर बाद में जो है एनडीए जो यूपीए गवर्नमेंट आई, मनमोहन सिंह की सरकार आई, उन्होंने Disinvestment को थोड़ा सा स्लो किया, लेकिन 2014 के बाद जब से मोदी सरकार आई है, इन्होंने Disinvestment को थोड़ा सा और फास्ट कर दिया। लेकिन अभी ये लोग भी थोड़ा सा इसको स्लो कर रहे हैं, इनकी अपनी स्ट्रेटेजी हो सकती है। तो सरकार का बेसिकली ये कहना है कि देखिए सरकार ने क्या किया, पब्लिक सेक्टर जो भी कंपनी है उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया। पहली कैटेगरी को इन्होंने बोला स्ट्रेटेजिक सेक्टर, दूसरी को बोला नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर, ठीक है। और इनका कहना है कि जो भी नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर है सरकार उनसे पूरी तरह से एग्जिट कर देगी, और कुछ ही कैटेगरीज को सरकार ने स्ट्रेटेजिक सेक्टर के अंदर रखा है, जहां पे सरकार जो है वो क्या करेगी, एक मिनिमम प्रेजेंस रखेगी, मतलब सरकार यहां से पूरी तरह से एग्जिट नहीं करेगी। और कौन कौन से चार सेक्टर हैं ध्यान रखो, atomic energy, space and defence. तो मतलब सरकार का यहां से पूरी तरह से एग्जिट करने का कोई मूड नहीं है।
ट्रांसपोर्ट एंड टेलीकम्युनिकेशन, रेलवे वगैरह हो गया है ना, power, petroleum, coal and other minerals, banking, insurance and financial services. ये चार सेक्टर ऐसे हैं जहां पे सरकार की प्रेजेंस बनी हुई है और फ्यूचर में भी बनी रहेगी। इन चार सेक्टर के अलावा जो भी सेक्टर बचते हैं सरकार वहां से पूरी तरह से एग्जिट करना चाहती है थ्रू Disinvestment Policy, क्योंकि वहां पे सरकार को फायदा नहीं हो रहा है। सरकार का कहना है कि भैया प्रोडक्शन वाले मामले में सरकार को एग्जिट करना चाहिए, सरकार का काम होना चाहिए डिस्ट्रीब्यूशन, सरकार का काम होना चाहिए सोशल सेक्टर, सरकार का काम होना चाहिए मेंटेनेंस, सरकार का काम होना चाहिए फैसिलिटी प्रोवाइड करवाना, सरकार का काम होना चाहिए लॉ एंड ऑर्डर प्रोवाइड करवाना। ये होना चाहिए सरकार का काम रादर देन प्रोडक्शन। प्रोडक्शन को प्राइवेट सेक्टर पे छोड़ दो, ऐसा सरकार का कहना है। खैर अगले टॉपिक के ऊपर बढ़ते हैं। इस टॉपिक के बाद अगर मैं कल वाले एमसीक्यू करवाऊंगा तो उसको थोड़ा देखते रहें। Rajya Sabha debate use of the private bill to amend the preamble to constitution. अभी आप सबको पता है कि Preamble जो है it's a part of constitution, है ना, है कि नहीं? अब कमेंट सेक्शन में फटाफट मुझे ये बता दो कौन सा वो केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि preamble is a part of constitution. उस केस का नाम मुझे फटाफट कमेंट सेक्शन में बता दो, देखते हैं कौन से बच्चे लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं, क्योंकि लक्ष्मीकांत के अंदर ये दिया हुआ है। अब ये Private member bill क्या होता है, देखिए ऐसा कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि मिनिस्टर नहीं होता, ठीक है, या फिर मिनिस्टर नहीं होता, वो Private मेंबर होता है। अगर कोई मिनिस्टर होता है या गवर्नमेंट की तरफ से उस बिल को इंट्रोड्यूस करता है तो that is called public <coughs> sorry that is called public bill. लेकिन सरकार अगर उसको एंडोर्स नहीं करती है और वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तो है लेकिन सरकार का पार्ट नहीं है, मिनिस्टर नहीं है, तो वो Private मेंबर हो जाते हैं। Private मेंबर भी अपने बिल को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं जैसे सरकार करती है। अब उसको हाउस उसको डिबेट करे या ना करे वो स्पीकर की मर्जी होती है। Are you this point? तो एक Private मेंबर है जिनका नाम है मिस्टर अल्फोंस। मिस्टर अल्फोंस जो है वो केरला से राज्यसभा के मेंबर है और ये बीजेपी के सांसद हैं। इन्होंने एक प्राइवेट बिल इंट्रोड्यूस किया था जिसमें इन्होंने कहा था कि हमारे Preamble में जो सोशलिस्ट वर्ड है जो कि हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से ऐड किया है, इसको रिप्लेस कर दिया जाए विद द वर्ड इक्विटेबल। अब इसके अपोजिशन में बहुत सारे लीडर्स ने ये कहा कि ये Private मेंबर हैं और Private मेंबर के पास ये पावर नहीं है कि वो Preamble को चेंज कर ले। अगर Preamble को चेंज करना है तो उसके लिए आपको जो है पूरी तरह से पार्लियामेंट में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो एक सिंपल बिल से Preamble को चेंज नहीं किया जा सकता because preamble is a part of our basic structure as well, और बेसिक स्ट्रक्चर को इस तरह से आप नॉर्मल बिल से रिप्लेस नहीं कर सकते, इसलिए मामला थोड़ा सा न्यूज में था। आप मुझे जो है Preamble के बारे में कुछ दो चार चीजें बता सकते हो, लेकिन मैं भी आपके लिए तीन चार क्वेश्चन लेके आया हूं अबाउट Preamble। क्वेश्चंस को पढ़ो। What of which of the following emerges clearly from the Preamble, ठीक है, which is the correct sequence of the following words in the Preamble. Preamble सबको याद होगा तो बताओ इसमें एग्जैक्ट सीक्वेंस कौन सा है। Which case emphasized that the preamble is a part of the constitution? Kesavananda Bharati, LIC, Golak, Golaknath Berubari. Which of the following sentence are true? थोड़ा सा देखो, स्क्रीनशॉट लो, वीडियो को पॉज करो, पॉज करने के बाद क्वेश्चन पढ़ो, फिर कमेंट सेक्शन में जाके आंसर दो। मैं आप सभी के आंसर पढ़ता हूं और कल मैं उन एस्पिरेंट्स के नाम भी बताऊंगा जिन्होंने सबसे बढ़िया और करेक्ट आंसर दिए हैं।
तो ये तो हो गए हमारे Preamble को लेके क्वेश्चन, जिसके बारे में डिस्कस मैं कब करूंगा, कल करूंगा, ठीक है जी। आज आपको थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूं। एक हमारा Private member bill होता है, एक हमारा पब्लिक बिल होता है। पब्लिक बिल बेसिकली ये गवर्नमेंट का बिल होता है, ठीक है, और इसको सिर्फ और सिर्फ मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। और डेफिनेटली क्योंकि ये गवर्नमेंट ने पेश किया है तो इसके अप्रूवल के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, Private member वाले के जो है काफ़ी कम होते हैं, और इसके जो है रिजेक्शन के चांसेस भी काफ़ी कम होते हैं। और अगर आपका गवर्नमेंट का बिल अगर रिजेक्ट हो जाता है तो उसमें उससे जो है गवर्नमेंट को रिजाइन भी करना पड़ता है। अगर गवर्नमेंट का बिल भैया अगर पास नहीं हो पाया, इसका मतलब गवर्नमेंट के पास मेजोरिटी नहीं है, और जब गवर्नमेंट के पास मेजोरिटी नहीं है तो वो पावर में भी नहीं रह सकते। लेकिन Private member का बिल अगर रिजेक्ट हो भी जाता है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे मिस्टर अल्फोंस, ये तो Private member है ना और बीजेपी से हैं, तो इनका बिल को रिजेक्ट कर दिया गया, लेकिन इसे सरकार थोड़ी ना गिर गई। लेकिन अगर पब्लिक बिल अगर पास नहीं हुआ ना तो सरकार गिर जाती है, ठीक है जी। और नोटिस पीरियड कितना होता है, Private member को एक महीने पहले नोटिस देना पड़ता है, लेकिन गवर्नमेंट बिल के लिए ओनली सात दिन का समय काफी होता है, ठीक है जी। ये कुछ कुछ चीजें आपको दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। I guess अभी आपके टॉपिक समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं कल वाले एमसीक्यूज के बारे में। ये बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने, स्टूडेंट्स ने बहुत बढ़िया बढ़िया आंसर दिए, जिसके नाम मैंने अभी आपको बताया है, तो आंसर आपके सामने है। Fundamental right are defined in which part of the constitution? Part three, ठीक है। Right to property is a legal right, right to property has been eliminated. Right to property right actually जो है पहले फंडामेंटल राइट हुआ करता था। तो सरकार को जब भी कोई डेवलपमेंट करनी पड़ती थी तो उसके लिए तो लैंड रिक्वायर करनी पड़ती है, और लैंड एक्वायर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो लोग क्या करते थे, सुप्रीम कोर्ट में चले जाते थे, हाई कोर्ट में चले जाते थे, कहते थे कि सर ये लैंड तो मेरा फंडामेंटल राइट है, अगर सरकार जबरदस्ती मेरे से लैंड ले रही है तो मेरे फंडामेंटल राइट का वायलेशन हो रहा है। तो बहुत सारे केस वो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जाने लगे थे। तो सरकार ने क्या किया, सरकार ने उस फंडामेंटल राइट को ही हटा दिया और उसको क्या कर दिया, लीगल राइट बना दिया। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट कब हुआ था, 1978 में सरकार ने इसको एज अ फंडामेंटल राइट से हटा के लीगल राइट बना दिया था। Which article of the constitution provides equality of the opportunity? Article 16, हम लोग इसको पढ़ रहे थे, है ना। मैंने आपको हरियाणा रिजर्वेशन वाला टॉपिक बताया था जिसमें हम लोगों ने आर्टिकल 16 के बारे में बात किया था। By which constitutional amendment act the new article 21A, uh, 21A was introduced by the in the constitution, article, uh, constitutional amendment 66th amendment act, ठीक है। Without which basic fundamental right, fundamental right have no value, right to constitutional remedy article 32। इसके बिना बाकी सारे फंडामेंटल राइट का कोई औचित्य नहीं है, कोई मतलब नहीं है। अगर रेमेडी ही नहीं होगी तो भैया आप कैसे ट्रीटमेंट ले सकते हो, कैसे जस्टिस ले सकते हो, सोचने वाली बात है। आगे बढ़ते हैं। तो अगली जो न्यूज आती है वो हमारे जीएस पेपर 3 से आती है। बायोडाइवर्सिटी वाले सेक्शन से आप इसको कर सकते हो, क्योंकि एक नया एक एनिमल वो न्यूज में है और इसका नाम है क्या? Golden langur. Golden langur इसका नाम है। इसकी खास बात पता क्या है? इसकी खास बात यह है कि या तो ये सिर्फ आसाम में मिलता है या फिर भूटान में मिलता है, और इसकी पॉपुलेशन भी काफी कम है, तो इसका मतलब इसको प्रिजर्व करने की जरूरत है। तो इसको प्रिजर्व करने के लिए आसाम का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने कुछ समय पहले एक नोटिफिकेशन जारी किया था। उस नोटिफिकेशन में इन्होंने ये कहा था कि वहां पे एक फॉरेस्ट एरिया पड़ता है, फॉरेस्ट एरिया, ठीक है, और उन्होंने कहा था कि ये जो कोजोई जाना Bamuni hill wild life sanctuary है, हम इस एक्चुअली हम इस फॉरेस्ट एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट करेंगे। देखिए अभी तो वो नॉर्मल फॉरेस्ट है, लेकिन अगर उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया, इसका मतलब ये है कि उसको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलेगी। एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन का मतलब ये है कि बहुत सारी एक्टिविटी जो फॉरेस्ट एरिया में होती है उनको रेगुलेट किया जाएगा। यही तो मतलब होता है ना प्रोटेक्टेड एरिया का। अभी वो प्रोटेक्टेड एरिया नहीं है, सिंपल फॉरेस्ट है। तो वहां का जो 19.885 स्क्वायर किलोमीटर, देखिए आपको याद नहीं करना होता इतना सारा एरिया, उसको करने की बात कही है। अब इसके अपोजिशन में वहां के जो लोकल लोग हैं, लोकल जो वहां के 10 20 25 गांव हैं, उन्होंने मिलकर सरकार के सामने एक एप्लीकेशन रखी है और उन्होंने कहा है कि सर प्लीज आप इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर मत कीजिए, क्योंकि अगर आप इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दोगे तो हमारे लिए कुछ प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। वो क्या प्रॉब्लम होंगी, देखिए उन आसपास के गांव के लोगों का कहना है कि इस फॉरेस्ट, ये जो फॉरेस्ट है ना वो हमारे लिए सेक्रेड है और यहाँ पे कई ऐसे पैचेस हैं जिन जहां पे हम लोग पूजा करते हैं, मतलब दिवाली के समय में, होली के समय में वो लोग पूजा करते हैं। अगर आप इसको प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर कर दोगे तो हम लोग उसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। और वैसे भी वहां के जो लोकल कम्युनिटी है वो खुद उन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करती हैं, तो कम्युनिटी पार्टिसिपेशन से प्रोटेक्ट करती हैं। देखिए थर्टी इयर्स पहले वहां पे Golden Langur की पॉपुलेशन सिर्फ हंड्रेड हुआ करती थी और लोगों ने उनको प्रोटेक्ट किया, आज उनकी पॉपुलेशन सिक्स हंड्रेड के आसपास है। इसका मतलब ये है कि सरकार के एफर्ट के बिना भी लोग उन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो उन लोगों को सरकार को यही कहना है कि सर प्लीज आप इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर मत कीजिए, हम लोग खुद इसको प्रोटेक्ट करते हैं, आगे भी करते रहेंगे, क्योंकि ये हमारे लिए एक सेक्रेड फॉरेस्ट है। Are you getting this point? और ये जो Golden Langur है ये जो है वर्ल्ड के 25 मोस्ट एंडेंजर्ड प्राइमेट्स में से माना जाता है और हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर में शेड्यूल वन में भी है। इसका मतलब इसको हाईएस्ट प्रोटेक्शन मिला हुआ है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप इस टॉपिक को देख लीजिएगा। आपके जो नोट्स हैं बायोडाइवर्सिटी वाले, आप उसमें इसको ऐड कर लो। कहता है concessional tax rate tied to the firm setting up the new units fast. देखिए थोड़ा सा आपको मैं बैकग्राउंड में लेके चलता हूं। Concessional Tax का मतलब ये कोई देखिए अलग से टैक्स नहीं होता है। एक हमारे पास देखिए हमारे पास दो तरह के डायरेक्ट टैक्स होते हैं। एक हमारे पास होता है कॉर्पोरेट टैक्स, है ना, और एक हमारे पास होता है इनकम टैक्स। तो जो इनकम टैक्स है वो किसके ऊपर लगता है? इंडिविजुअल्स के ऊपर लगता है, आपके ऊपर, मेरे ऊपर, अगर हमारी इनकम ज़्यादा होती है। कॉर्पोरेट टैक्स जो है वो कंपनीज के ऊपर लगता है, उन कंपनीज के प्रॉफिट के ऊपर लगता है, है ना। पहले क्या था, हमारा जो कॉर्पोरेट टैक्स था वो थर्टी परसेंट हुआ करता था। मतलब अगर कोई कंपनी हंड्रेड करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमा रही है तो उसमें से थर्टी करोड़ उसको सरकार को देना पड़ता था। That was the rate of the corporate tax. लेकिन सरकार ने क्या किया, दो हज़ार उन्नीस में इसको थर्टी परसेंट से घटा के कितना कर दिया, ट्वेंटी टू परसेंट कर दिया। सरकार ने ऐसा क्यों किया? देखिए, अगर कॉर्पोरेट टैक्स कम होगा तो इसका मतलब कॉर्पोरेट के का प्रॉफिट ज्यादा होगा। जब उनका प्रॉफिट ज्यादा होगा तो अपने बिजनेस को ज्यादा एक्सपेंड करेंगे, बिजनेस एक्सपेंड करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। ऐसा सरकार का आर्गुमेंट था। उसके अलावा जो नई यूनिट है, ये तो पुरानी यूनिट के ऊपर लागू होता है, जो नई यूनिट खुलती है, नई कंपनीज ओपन होती हैं, उन पे जो पहले कॉर्पोरेट टैक्स था वो कितना था, दैट वाज 25%, जिसको सरकार ने घटा के कितना कर दिया था, 15%। तो सरकार ने कहा था कि भैया जो नए नई जो कंपनीज हैं, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, उनके ऊपर जो टैक्स है अभी वो कितना है, 15%, ये है 2023 तक। लेकिन एक्चुअल जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो कितना है, वो है 22%। लेकिन नई कंपनीज के ऊपर कितना है, ओनली 15%। तो सरकार ने ये जो 15% की टैक्स रेट है, यानी कि जो कंसेशन दिया हुआ, ये तो कंसेशन है ना, इसको अभी 2024 के लिए कर दिया है, यानी कि एक साल और एक्स्ट्रा दे दिया गया है नई कंपनीज को कि आप ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्रीज लगाएं, ज्यादा से ज्यादा कंपनी को सेटअप करें, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को लगाएं, हम आपको मार्च 24 तक छूट दे रहे हैं। मार्च 24 के बाद आपके ऊपर भी नॉर्मल 22% का टैक्स लिया जाएगा। देखिए 30% तो सरकार ने वैसे खत्म कर ही दिया, यहां पे बात है 22% की। तो जो हमारे पास ओल्ड यूनिट्स हैं उनके ऊपर टैक्स लगता है 22%, जो न्यू यूनिट्स हैं उनके ऊपर टैक्स लगता है 15%। पहले ये 15% 2023 तक था, अब इसको बढ़ा के 2024 तक कर दिया गया है। 24 के बाद इसको भी दोबारा से 22% तक कर दिया जाएगा। इसका पर्पस सिर्फ यही है, सरकार का कहना है कि देखो ज्यादा से ज्यादा कंपनीज लगाओ, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करो, पैसा कमाओ, लोगों को पैसा दो, एम्प्लॉयमेंट दो, ठीक है, हम आपको छूट देते रहेंगे। सरकार का बेसिकली ये कहना है। हालांकि जो इकोनॉमिस्ट लोग हैं, जो आ, बहुत सारे, उनका कहना है कि सरकार ने ठीक नहीं किया 30% से 22%, लेकिन सरकार का कहना है कि ठीक है क्योंकि ऑलरेडी मेरा टैक्स कलेक्शन काफी हाई है। जब टैक्स, अब देखिए सरकार को चिंता है नहीं पैसे की, क्योंकि सरकार का tax collection all time high जा रहा है, तो इसलिए सरकार ने कहा चलिए ठीक है, पैसा हमारे पास खूब है, हम आपको एक साल की एक्स्ट्रा छूट दे देते हैं। होता है ना।
चलिए आ, कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ आप पढ़ सकते हो India Russia new era relation के बारे में। देखिए इसको मैं आपको सीधा न्यूज़पेपर से करवा देता हूँ। देखिए ये जो भाई साहब हैं ये चाइना वाले, ठीक है, जी जिनपिंग, ये तो चाइना से निकलते नहीं हैं। जब से पेंडेमिक आया है पिछले दो साल से इन्होंने चाइना से बाहर कदम रखा नहीं है। तो होता क्या है, अगर किसी को मिलना होता है तो वो खुद चाइना आते हैं। तो बीजिंग में ओलंपिक होने वाले हैं, तो उसी बैकग्राउंड में रशियन जो प्रेसिडेंट है मिस्टर पुतिन, वो गए हैं चाइना इनसे मिलने। और इनका टारगेट क्या है आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, इनका टारगेट है नाटो, ठीक है। नाटो को ये भर भर के गालियाँ दे रहे हैं, दोनों ही लोग दे रहे हैं, क्योंकि नाटो लगातार रशिया के ऊपर भी दबाव बना रहा है और चाइना के ऊपर भी दबाव बना रहा है। इंडो पैसिफिक ओशन की वो लोग बात करते हैं, है ना। इंडो पैसिफिक ओशन में चाइना अपना दबदबा कायम करना चाहता है, वो साउथ चाइना सी वगैरह को लेके, और यूक्रेन को लेके रशिया के साथ उनका इशू पहले से चल ही रहा है। तो दोनों ने बेसिकली उसी के बारे में बात की है, वो सारी सारी चीज़ें हुई। लेकिन इंडिया के बारे में भी इन्होंने बात किया। अब इंडिया को पीछे कैसे हटेगा भैया, इंडो पैसिफिक में हम लोग तो बिल्कुल सेंटर पॉइंट में हैं। तो हमारा जो रशिया इंडिया चाइना जो फ्रेमवर्क है और जो ब्रिक्स है, दोनों कंट्री ने कहा है कि इसको और ज़्यादा मजबूत करने की ज़रूरत है। तो मतलब इंडिया से इनको कोई प्रॉब्लम है नहीं बेसिकली, और रशिया को तो प्रॉब्लम हो भी नहीं सकती, हमारा बहुत अच्छा दोस्त है। तो इन्होंने कहा है कि इंडिया के साथ हम लोग फ्यूचर में और ज़्यादा कोलेबोरेशन करेंगे, हमारे जो भी प्लेटफॉर्म है, चाहे वो ब्रिक्स हो, चाहे वो रशिया इंडिया चाइना फ्रेमवर्क हो, <coughs> यही इन्होंने कहा है। बाकी इन दोनों की स्पेस एजेंसी है, जो रशिया की स्पेस एजेंसी है उसका नाम है ग्लोनास, और जो चाइना के स्पेस एजेंसी है उसका नाम है बीडो। तो इनका कहना है कि ये दोनों भी आपस में कोलैबोरेट करेंगी और फ्यूचर में जो भी स्पेस मिशन होंगे हो सकता है दोनों कंपनी आपस में कोलैबोरेट करके ही भेजें। उसके अलावा पाकिस्तान में जो है चाइना ने नया जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है इसका फेज़ टू स्टार्ट कर दिया है। फेज़ टू मतलब कहने का कुछ नहीं है, ये लोग और ज़्यादा वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, वहाँ से लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। <laughs> सॉरी, आइडिया तो यही है, लेकिन एक्चुअली ऐसा होता नहीं। चाइना क्या करता है, पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ लोन देता है। चाइना उसके लोन में, पाकिस्तान उसके लोन में दबा हुआ है, जिससे चाइना पाकिस्तान के ऊपर दबाव बनाता है, नेगोशिएशन करता है और उसको अपने फायदे के लिए यूज करता है। बेसिकली बात तो ये है। खैर अब बढ़ते हैं आज के editorial सेक्शन में। सिंपल editorial सेक्शन है, ज़्यादा टफ यहाँ पे कुछ है नहीं। तो इंडिया और यूके के बीच में क्या हो रहा है, अभी फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अभी फ्री ट्रेड अग्रीमेंट क्या होता है ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, है ना, कई बार बता चुका हूँ। फ्री ट्रेड अग्रीमेंट में दोस्तों ये होता है कि जब भी कोई दो कंट्री होती हैं, ठीक है, मान लो एक तरफ यहाँ पे इंडिया है, एक तरफ जो है यहाँ पे यूके है, तो जब भी हम लोग कोई गुड्स और सर्विसेज आपस में ट्रेड करते हैं तो उनके ऊपर कुछ हम लोग क्या लगाते हैं, बैरियर लगाते हैं। बैरियर किस फॉर्म में लगाते हैं, टैक्स की फॉर्म में लगाते हैं, ठीक है, टैरिफ बैरियर जिसको बोलते हैं। नॉन टैरिफ बैरियर भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर हम यहाँ पे टैक्स के बारे में बात करेंगे। तो ये जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इंपोर्ट ड्यूटी कहते हैं और एक्सपोर्ट ड्यूटी कहते हैं। तो जब हम लोग किसी कंट्री के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर लेते हैं तो उस समय ये बैरियर को हम लोग मिनिमम कर देते हैं, मतलब लगभग जीरो कर देते हैं। तो इंग्लैंड से, ब्रिटेन से जो भी सामान इंडिया में आएगा वो बिल्कुल बिल्कुल बिना टैक्स के आएगा। इंडिया से जो भी सामान यूके के अंदर जाएगा वो भी विदाउट टैक्स जाएगा।
ये इसका मतलब होता है। मतलब ये समझ लीजिए, अगर आपको अमेरिका से अगर आज फोन मंगवाना है, ठीक है, तो आपके ऊपर उसके ऊपर कितना ज्यादा इंपोर्ट ड्यूटी लगता है। अगर अमेरिका में कोई फोन एक लाख रुपए का है तो इंडिया में आते आते वो 1.5 लाख रुपीस का हो जाता है, क्योंकि इसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी इतनी ज्यादा होती है। लेकिन अगर अमेरिका के साथ हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होता तो हो सकता था वही फोन हमें एक लाख रुपए का ही मिलता। ये होता है फ्री ट्रेड अग्रीमेंट। तो इसमें गुड्स और सर्विसेज का फ्री फ्लो होता है दोनों कंट्रीज के बीच में। तो इंडिया नेगोशिएट कर रहा है किसके साथ? यूके के साथ। इससे पहले हम लोग किसके साथ कर चुके हैं? यूएई के साथ, और ऑस्ट्रेलिया के साथ भी लगभग लगभग फिक्स हो चुका है। इन दोनों कंट्रीज के साथ करने के बाद इंडिया जो है कनाडा के साथ भी करेगा, इवन साउथ कोरिया के साथ भी हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है। इंडिया इसको भी अपग्रेड करना चाहता है। तो होता यह है, देखिए पिछले आठ दस सालों में खासकर जब से सरकार आई है तो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को लेके इन्हों ये लोग खास you know जोश नहीं दिखा रहे थे बेसिकली। लेकिन पिछले एक दो साल में इन्होंने दोबारा से फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को करना शुरू कर दिया। देखिए जब 2014 में पॉलिटिकल रैलीज होती थी ना, तो मोदी जी और दूसरे लोग ना पूरी जनता के सामने कहते थे कि फ्री ट्रेड अग्रीमेंट जो है खत बेकार होते हैं, इनको नहीं करना चाहिए, हमारी कंपनी की कंट्री की इकोनॉमी को जो है ख़त्म कर देंगे, वो सारी चीज़ें। तो जब ये सरकार आई तो इन्होंने दूसरी कंट्री के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को बहुत ज़्यादा एंथुजियाज्म नहीं दिखाया। लेकिन अभी शायद इनको रियलिटी समझ में आ गई है कि फ्री ट्रेड अग्रीमेंट बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए बहुत सारी कंट्री के साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं। देखिए गलती करके ही इंसान सीखता है, इनसे भी गलती हुई, अब ये सीख रहे हैं। तो इनका कहना है कि जो यूके के साथ हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होगा फेयर होगा और बैलेंस्ड होगा। देखिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, तो चैलेंजेस तो ठीक है, लेकिन वो फेयर होना चाहिए। ऐसा ना हो कि यूके को ज्यादा बेनिफिट हो और यूके चाहता है कि इंडिया को भी ज्यादा बेनिफिट ना हो। तो कम से कम 90% हम लोग जो है टैरिफ, टैरिफ मतलब टैक्स, ठीक है, इंपोर्ट ड्यूटी वगैरह जो होती है उसको टैरिफ बोलते हैं, उसको हम लोग खत्म कर देंगे बेसिकली यहाँ पे। तो काफी ज्यादा सामान जो ब्रिटेन और यूके के बीच, इंडिया के बीच में आता जाता है वो फ्री फ्लो हो जाएगा, जिससे हमारा जो 2030 में टारगेट है 100 बिलियन डॉलर का बायलैटरल ट्रेड का, वो भी हम लोग अचीव कर सकते हैं। और ये जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होगा ना, ये बहुत एडवांस लेवल का होगा। यहाँ पे सिर्फ हम गुड्स और सर्विसेज को ही इंक्लूड नहीं करेंगे, यहाँ पे हम लोग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज को भी इंक्लूड करेंगे, जियोग्राफिकल इंडिकेटर्स को भी इंक्लूड करेंगे, ठीक है, sustainability, digital technology, anti corruption, ये सब इंक्लूड होने वाला है इस फ्री ट्रेड अग्रीमेंट में, जो कि काफी एडवांस लेवल का होने वाला है। Are getting this point? ये इन्होंने बात कही। अब इसके पीछे रीजन क्या है, ब्रिटेन ऐसा क्यों कर रहा है और इंडिया ऐसा क्यों कर रहा है? देखिए इंडिया ऐसा क्यों कर रहा है वो तो मैंने आपको थोड़ा सा बता ही दिया। ऐसा क्या कारण है कि ब्रिटेन इंडिया के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट करने के लिए इतना ज्यादा एंथुजियास्टिक है, उसका क्या कारण है? देखिए पहले तो ब्रिटेन जो है यूरोपियन यूनियन का पार्ट हुआ करता था, अभी तो नहीं है। तो ब्रेग्जिट के बाद बेसिकली अभी यूके थोड़ा सा फ्री हो गया है। ब्रेग्जिट से पहले यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे ऐसे कानून हुआ करते थे जो ब्रिटेन को फॉलो करने पड़ते थे, अभी तो वो फॉलो उसको करने नहीं है, इसलिए वो जिसके साथ चाहे फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर सकता है।
एक तो ये रीजन है, बड़ी बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि ब्रिटेन एक्चुअली अपनी खोई हुई ख्याति, मतलब उसकी जो खोई हुई जो उसका डोमिनेंस था ना वर्ल्ड पॉलिटिक्स में, उसको वापस पाना चाहता है। और अभी यूएसए की तरह यूके का भी फोकस कहाँ पे हो गया है, इंडिया पैसिफिक। और भैया इंडो पैसिफिक का मतलब तो है इंडिया को तो आपको सेंटर में रखना ही पड़ेगा, सीधी सी बात है, क्योंकि सभी को इंडो पैसिफिक की चिंता है। साउथ चाइना सी है ना, मलक्का स्ट्रेट, वो पूरा साउथ एशिया, सबको उसकी चिंता है ना, तो इंडिया वहां पे सेंटर में है, तो इंडिया को इग्नोर कर नहीं सकता यूके, सीधी सी बात है। और चाइना एक्चुअली यूके थोड़े समय पहले यूके चाइना का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर हुआ करता था, चाइना यूके का, लेकिन पिछले कुछ समय में इनके संबंध, इनके जो रिलेशन है वो भी खराब होते चले जा रहे हैं। तो जब चाइना को लेके यूके की अप्रोच चेंज हो गई है तो इसका मतलब वो कहाँ पे मूव कर रहा है, वो इंडिया की तरफ मूव कर रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है, ठीक है। और इंडो पैसिफिक में ग्लोबल स्टेबिलिटी होगी, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है ना। इंडो पैसिफिक की स्टेबिलिटी के बारे में एक्चुअली सारा हंगामा हो रहा है। उसके अलावा पहले तो जब क्योंकि यूरोपियन यूनियन का पार्ट हुआ करता था तो ज्यादातर यूके का फोकस किस पे होता था, यूरोपियन यूनियन मार्केट पे होता था। लेकिन ब्रेग्जिट के बाद वो नॉन यूरोपियन यूनियन मार्केट को भी एक्सेस करना चाहता है। यही तो हुआ था कॉलोनाइजेशन के समय में, है ना। मार्केट एक्सेस के लिए ही तो ये लोग कॉलोनी बनाते थे, रॉ मटेरियल के लिए, मार्केट एक्सेस के लिए। तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये डर भी है कहीं ऐसा ना हो कि यूके की कंपनीज और यूके का सामान इंडिया में आए और वो हमारी लोकल कंपनीज को जो है खत्म कर दे बेसिकली। लेकिन ऐसा होता नहीं, ग्लोबलाइजेशन का समय है, कंपटीशन वगैरह सब प्रॉपरली होता है। Diversification of the trading partner, पहले क्योंकि यूके यूरोपियन यूनियन का पार्ट हुआ करता था, उसके जो ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं वो एक्चुअली थोड़े से लिमिटेड हुआ करते थे। चाइना हो गया, कनाडा, यूएसए, यूरोपियन कंट्रीज हुआ करती थी। लेकिन अभी यूके भी जो है अपने ट्रेडिंग पार्टनर्स को डाइवर्सिफाई करना चाहता है। अफ्रीका के अंदर भी वो हाथ पैर मार रहा है, मिडल ईस्ट के अंदर भी हाथ पैर मार रहा है, तो इंडिया भी एक बहुत बड़ा मार्केट है, साउथ एशियन मार्केट है, तो वो अभी दूसरे ट्रेडिंग पार्टनर्स के साथ भी अपनी अपने ट्रेड को बेसिकली डाइवर्सिफाई करना चाहता है। और यूके सिर्फ ट्रेड तक ही लिमिटेड नहीं रहना चाहता। यूके, मैंने बताया ना आपको कि देखिए यूके आज के समय में जो है डिक्लाइनिंग पावर है, लेकिन कभी के समय में यूके जो है वर्ल्ड की नंबर वन पावर हुआ करती थी। तो यूके बेसिकली अपनी पुरानी हिस्टोरिकल जो खोई हुई जो वैल्यू थी, डोमिनेंस थी, उस हिस्टोरिकल जो है डोमिनेंस को भी कहीं ना कहीं खोजना चाहता है। तो यूके सिर्फ ट्रेड तक लिमिटेड नहीं रहना चाहता, यूके जो है डेवलपमेंट वर्क भी करना चाहता है ताकि उसकी क्रेडिबिलिटी बनी रहे, और क्लाइमेट चेंज को लेके भी काम करना चाहता है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज में यूके जो है इस समय one of the world leader है। और और इससे ये पता चलता है कि यूके जो है वो दुनिया के वेलफेयर के लिए क्लाइमेट को लेके कितना ज़्यादा सेंसिटिव है, और इंडिया जो है एक ऐसा कंट्री है जो कि क्लाइमेट चेंज को लेके एक वल्नरेबल कंट्री है। तो इंडिया में क्लाइमेट चेंज को लेके भी यूके बहुत ज़्यादा काम करेगा फ्यूचर में, जिससे ऐसा लगेगा कि यूके एक रिस्पॉन्सिबल पावर भी है। तो पावर का मतलब सिर्फ नेगेटिव नहीं होता, पावर रिस्पॉन्सिबल भी हो सकती है। तो यूके बेसिकली ये भी दिखाना चाहता है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से यूके इंडिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में आना चाहता है। एक अच्छा टॉपिक रहेगा मेंस में आंसर वगैरह लिखने के लिए। इन पॉइंट्स को आप नोट डाउन कर सकते हो अपने नोट्स वगैरह में। अगर ये सिंपल स्लाइड आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, फ्यूचर में आपके काम आएगा, राइट। चलिए, तो जो मैंने आपको ऊपर बेसिकली बातें बताई हैं वो उसी का कंक्लूजन यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये बिल्कुल सही समय है कि जब नई दिल्ली और लंदन वो आपस में मिलें, बैठें और फाइनल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को जो है फाइनलाइज करें, क्योंकि this is very high moment. इस समय यूएसए और चाइना के बीच में भी जो है ट्रेड वॉर चल रहा है, तो उसका फायदा भी कहीं ना कहीं हम लोग उठा सकते हैं, राइट। और इंडिया को अपनी ट्रेड को बढ़ाने से बेनिफिट होगा। जब हम लोग यूके के अंदर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे तो उनकी कंपनीज के साथ भी हम लोग टाई अप कर सकते हैं, तो वहां से हम लोगों को एडवांस टेक्नोलॉजी भी मिल सकती है, हम लोगों को एक्सपर्टीज भी मिल सकती है। तो दोनों के लिए जो है विन विन सिचुएशन है, इसलिए इंडिया भी आगे बढ़ना चाहता है, यूके भी आगे बढ़ना चाहता है। लेकिन ये जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट वाली दोस्तों प्रोसेस होती है ये थोड़ी स्लो प्रोसेस होती है, तो इसलिए हम दोनों फूंक फूंक के कदम रख रहे हैं। देखते हैं या कहां तक जाएगा, लेट्स होप ये जल्दी हो जाए। यही थे आज के पूरे के पूरे आर्टिकल। कुछ एडवांस अगर आपको एक्स्ट्रा आर्टिकल पढ़ने हैं आप ये वाला पढ़ सकते हो। ये प्लेसेस इन न्यूज़ में आप इस चर्च का नाम याद रख सकते हो, पूछ सकता है this church was recently in news, ये कौन सा चर्च है उसके बारे में आप ये थोड़ा सा पढ़ सकते हो। ये थोड़ा मैंने आपको खैर करवा ही दिया है। और यूसीसी यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेके सेकंड लॉ कमीशन की जो रिपोर्ट है उसके बारे में थोड़ा सा आप देख लीजिए, वो थोड़ा स्टडी उसको कर रहे हैं, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में थोड़ा देख लेना। वैसे हम लोग इसको पहले अच्छे से डिस्कशन कर चुके हैं। तो दोस्तों आज के newspaper analysis के लिए इतना ही, लेकिन फिर से बोलना चाहूँगा, आज वीडियो को एंड करने से पहले वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर जरूर किया करो, क्योंकि शेयर करते हो तो क्या होता है, शेयरिंग, शेयरिंग इज केयरिंग ना, तो कंजूसी मत किया करो। ज्ञान को शेयर करने में कंजूसी करोगे तो ज्ञान भी आने में कंजूसी करेगा। बाकी जिन लोगों ने Test Series वगैरह ज्वाइन की हुई है बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, और जो बच्चे अभी तक सोच रहे थे Test Series ज्वाइन करने का, आपके पास बहुत बढ़िया मौका है, Test Series को ज्वाइन करें। स्टार्ट हो चुकी है, जबरदस्त रिस्पॉन्स है, बढ़िया चीज़ है, ठीक है। तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू के, 2022 के लिए जो एस्पिरेंट सीरियस हैं Test Series को जाके ज्वाइन जरूर करें। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best and जय हिंद।